शनिवार को शिमला नगर निगम की महापौर कुसुम सद्रेट ने सांग्टी वाड का दोरा किया और लोगों की समस्याइं सुने इस तोरान समस्याओं के शीगर समाधान का आश्वासन भी दिया सांग्टी वाड के लोगों का कहना है कि बरसाद की वजह से यहां पर कई समस्याएं पेश आई थी लेकिन अभी तक भी उन समस्याओं का निदान नहीं हो पाया है भारी बरसाद के बाद राजधानी शिमला में भूस्खलन से रास्ते वो सड़के अवरुद हो गई है और लोगों को गंदगी के साथ साथ पानी की समस्या से दो चार होना पड़ रहा है शिमला के सांग्टी वाड में लोगों को पानी की समस्या बरसाद के बाद से नहीं है बलकि इस समस्या से स्थान्य लोग काफी लंबे समय से जूज रहे हैं हलंकि समस्या को लोगों ने कई बार प्रशासन से अवगत करवाया लेकिन परिनाम सिफर ही है। स्थानिय लोगों ने सडक अवरुत के साथ साथ पानी की समस्या को प्रमुकता से बताया। उनका कहना है कि अक्सर पानी की समस्या से उन्हें खासी दिक्कते आती हैं। इस समस्या को देखते हुए उन्होंने पानी के लिए एक और टैंक बनाने का प्रपोजल नगनिगम को भेजा है. हमारे यहां बहुत ही समस्या है, एक तो रास्ते भी ठीक नहीं है, जगा जगा टूटे हुए बरसाद की वज़ा से, और जगा जगा लेंड स्लाइड हुआ है, और पानी की बहुत बड़ी समस्या है, जो पानी हमारे को यहां पर प्रवाइड हो रहा है, वो टैंक बहुत ही क और लोगों की समस्याएं सुनी, महापाओर कुसुम सद्रेट ने सीटी जानल से बात करते हुए लोगों की समस्याओं को जल निप्टाने का आजवासन दिया समस्यां बता सकते हैं यहां अगर आप आफिस नहीं आ सकते तो फॉर्म के द्वारा भी मुझे आप अपनी समस्यां बता सकते हैं तो इसलिए आज मैं जो है सांग की वाड आई हूं और यहां पर लोगों की समस्यां जानी है तो लोगों की समस्यां काफी है यहां पर एक तो ब्यूरो रिपोर्ट सीटी चानल शिम्ला